दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मौसम समाचार वीडियो में। आज जानेंगे देश भर का मौसम का हाल क्या रहने वाला है। अगर आप भी जानना चाहते हैं देश भर का मौसम का हाल क्या रहेगा अगले दिनों तक, तो वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको बता दें कि आज का मौसम 24 जनवरी 2024 इन दिनों देश भर में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले पाँच दिनों के दौरान उत्तर भारत में घने कोहरे की स्थिति बनी रहने की संभावना है। मौसम विभाग की मानो तो अभी एक सप्ताह तक उत्तर भारत में कोल्ड की स्थिति बन रह सकती है। हालांकि इसके चलते कुछ कमियां भी देखने को मिल सकती हैं। साथ ही 25 से 28 जनवरी के दौरान पश्चिमी हिमाचल क्षेत्र में हल्की बारिश, बर्फबारी की संभावना हो सकती है। पिछले 24 घंटों के दौरान देश भर का मौसम का हाल क्या रहने वाला है। पिछले 24 घंटे के दौरान देश के कई इलाकों में न्यूनतम तापमान तीन बराबर पाँच डिग्री के बीच रह सकता है। उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश के कई जिलों में न्यूनतम तापमान में छः बराबर दस डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया है। साथ ही पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, बिहार, सिक्किम, ओडिशा में, राजस्थान में सुबह घने कोहरे की स्थिति बनी रह सकती है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में घने कोहरे की स्थिति बनी रहेगी। हालांकि अगले दो दिनों के बाद घने कोहरे की तीव्रता में कमी आने की संभावना है। अगले 24 घंटों के दौरान देश भर का मौसम का हाल। उत्तर प्रदेश के मौसम की बात करें तो 10 दिन में काफ़ी मौसम बिगड़ा रहेगा। कोल्ड डे की स्थिति बनी रह सकती है। उत्तर प्रदेश जैसे पश्चिम बंगाल की खड़ी पर एंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन और ऊपर चक्रवृत्ति सर्कुलेशन के कारण मारा, मराठवाड़ा और आसपास के निचले स्तरों पर छिटपुट स्थानों पर हल्की वर्षा होने की संभावना है। अगले दो से तीन दिनों के दौरान तेलंगाना, गुजरात, तटीय मध्य प्रदेश, ओडिशा, सिक्किम और पश्चिम बंगाल में बारिश की होने की संभावना है। 24 से 28 जनवरी 2024 के दौरान अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कई स्थानों पर हल्की बारिश से माध्यम से वर्षा होने की संभावना है। वही दोस्तों, देश भर का मौसम का हाल जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।